क्योंकि
थोड़ा सा मैम गुनगुना दीजिए ताकि दर्शक को लगे।
क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के। सबसे मैथिली हुआ और भोजपुरी हुआ, हिंदी हुआ, थोड़ा बहुत हरियाणवी भी गा लेती हूँ, पंजाबी भी थोड़ा।
जी। वाह। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel AmiT A4U। दोस्तों बता दूं कि आज हमारे साथ ऐसे कलाकार मौजूद है, आप देख सकते हैं, जो कि सभी गाना में मशहूर है। इनसे कुछ खास बातचीत करेंगे, वीडियो में बने रहिए। नमस्कार, सबसे पहले आप अपने बारे में बताइए।
मैं neha yadav सबसे पहले AmiT A4U के सभी श्रोता दर्शकों को मेरा तहे दिल से प्रणाम। हम सहरसा डिस्ट्रिक्ट तीरी पंचायत टोला पदमपुरा वार्ड नंबर चार।
तो आपका सिंगिंग नाम भी neha yadav जी है, तो ये बताइए मैम कि आप सबसे पहले सिंगिंग का स्टार्टिंग कब से किए हैं?
हाँ जी। मेरा सिंगिंग स्टार्टिंग जो 2010 से हुआ, यानी कि मैट्रिक का एग्ज़ाम देने के बाद, यानी कि इंटर से मेरा म्यूज़िक में आना ये हुआ।
तो मतलब पहला जो गाना था आपका मतलब किस टाइप का था और पहला गाना को गाने में आपको क्या समस्या, क्या कठिनाई हुआ था जो कि आज बहुत बड़े लेवल पे आ चुके हैं?
सबसे पहला गाना ये गुलाम अली जी का था, जिसमें कि उसको सुर में और ताल में उसको करना बहुत थोड़ा टफ लग रहा था।
जी।
तो गुलाम अली जी को तो सभी आदमी जानते हैं, तो फिर उनको सुर में उस गाने को ताल में करना थोड़ा टफ लग रहा था। काफ़ी समय लगा, बट उसको क्लियर कर लिए।
अब तो कोई दिक्कत नहीं होता होगा क्योंकि आप बहुत पुराने हो चुके हैं इस लाइन में।
नहीं, अभी तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी संगीत तो बहुत अथाह समंदर चीज़ है, तो आप जितना भी जानोगे उतना ही कम ही लगता है।
तो कुछ दर्शक हैं जो आपसे गाना सुनना के लिए, सुनने के लिए चाहेंगे, तो उनको आप एक गाना सुना सकते हैं?
बिल्कुल, मैं चाहूँगी, क्योंकि मैं मिथिलांचल से हूँ, यानी कि सभी हैं, लोकल ही हैं, तो मिथिलांचल की एक भगवती गीत सुनाना चाहूँगी। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय जय भैरवी असुर भयाउनि, जय जय भैरवी असुर भयाउनि, पशुपति भामिनी माया, सहज सुमति वर दियहि गोसाउनि, सहज सुमति वर दियहि गोसाउनि, अनुगति गत तु अपाया, जय जय भैरवी असुर भयाउनि, नी।
वाह, बहुत अच्छा मैम, इसके लिए एक बार क्लैप होना चाहिए सर। किस किस टाइप में मैम आप गाना गाते हैं?
सबसे मैथिली हुआ और भोजपुरी हुआ, हिंदी हुआ, थोड़ा बहुत हरियाणवी भी गा लेती हूँ, पंजाबी भी थोड़ा सा।
जी। पूरा यूट्यूब पर ही बोल सकते हैं कि ऐसा आपको सिंगर देखने को मिल रहा है जो कि सारे चीज़ों में टैलेंट्स भरा हुआ है। मैम मैं आपसे चाहूँगा कि एक और हिंदी गाना हो जाए तो बहुत अच्छा मैम, क्योंकि हिंदी सभी को पसंद है।
हिंदी गाना।
भोजपुरी मैथिली क्या होता है किसी किसी को, क्योंकि क्षेत्रीय भाषा है।
तो मैं उदित जी का एक है, वो उसका अभी प्रैक्टिस थोड़ा चल रहा था क्योंकि
बस थोड़ा सा मैम गुनगुना दीजिए ताकि दर्शक को लगे।
क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के, क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के, हम तो जुदाई में अकेले छुप छुप रोया करते थे, हो छुप छुप रोया करते थे।
वाह, thank you so much ma'am.
अभी ऐसे अम, अ, सर्दी है, काफ़ी खांसी है,
हाँ, क्योंकि अभी अभी मौसम भी मैम कुछ चेंजिंग हुआ है जिसके लिए।
हाँ इसलिए आवाज़ थोड़ा सा भारीपन लग रहा है।
तो मैम आपका यूट्यूब चैनल भी आपके नाम से है या किसी नाम से? आपका बहुत सारा गाना यूट्यूब पे भी शायद होगा।
हाँ, बहुत सारे गाने हैं, बट अभी फ़िलहाल जो है चैनल नहीं है मेरा, अभी जस्ट बनाने वाली हूँ, तो वो मेरा चैनल होगा, उसका नाम होगा neha yadav ऑफिशियल से, जिसमें कि छठ पूजा से मेरा वो चैनल स्टार्ट होगा।
किस नाम? मैम कुछ हमारे दर्शक है जो आपके गाना को सुनना चाहेंगे तो यूट्यूब पर किस नाम से सर्च करेंगे जो आपसे आपके गाना मिल जाएंगे?
हाँ, तो neha yadav ऑफिशियल सर्च करेंगे यूट्यूब पे तो मेरे मेरे सारे गाने आ जाएंगे।
तो मैम अभी इस यहाँ पे इस स्टूडियो में किस उद्देश्य से आए हैं?
इसी उद्देश्य से आए क्योंकि ये स्टूडियो का हर कुछ अच्छा है, क्वालिटी अच्छी है, ऑडियो वीडियो और जितने भी स्टार कास्ट हैं तो सभी का यहाँ पे अप्रोच है। और हमारे ये सिंगर मिस्टर राजा हैं, तो इनका भी ये सपना है कि इस स्टूडियो को यानी कि इस कंपनी को बहुत आगे तक ले जाना, तो वो और इस इसमें लगे हुए हैं, कठिन परिश्रम भी चल रही है और बाकी सभी आदमी का सपोर्ट है इसमें।
मैं चाहूँगा एक बार स्टूडियो को दिखा दीजिए हमारे कैमरामैन सर। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये स्टूडियो नया खुला हुआ है। यहाँ पे ये स्टूडियो का नाम है Independent Music Studio, जो कि सोनबरसा राज में आपकी सेवा में लगभग दो महीना से आपकी सेवा लगातार दे रहे हैं। मैम मैं आपसे एक चीज़ और पूछना चाहेंगे कि आप जो इस स्टूडियो में आए हैं जिसका नाम है Independent Music Studio, इसमें क्या-क्या मतलब होता है, अभी विशेष में क्या सब होता है यहाँ?
अभी तो यहाँ पे फ़िलहाल जितने भी लोकल आर्टिस्ट हैं सभी को मौका दिया जाता है, और मौका ही नहीं, यहाँ पे अच्छी क्वालिटी के साथ वॉइस वीडियो जो भी है टोटल चीज़ जागरण जो भी होता है स्टार कास्ट का, यानी कि सभी आदमी का।
जी। चीफ एंड बेस्ट में अच्छा क्वालिटी मिलता है,
हाँ, चीफ एंड बेस्ट में आपको अच्छी क्वालिटी, अच्छे वोकल जो भी है सारा कुछ मिलेगा।
क्योंकि नया है तो चीफ एंड बेस्ट देना पड़ेगा और आगे तो क्वालिटी दर्शक के ऊपर है, ऑडियंस के ऊपर है।
बिल्कुल बिल्कुल। स, सबसे सबसे खास बात ये है कि यहाँ पे अभी तो स्टार्ट हुआ है और स्टार्टिंग में ये शॉक्ड वाली बात है कि स्टार्टिंग पीरियड में इसका यहाँ पे काम आना इतना रफ्तार ये पकड़ा हुआ है, तो ये शॉक्ड वाली बात है। और सबसे बड़ी बात ये भी है कि कम रेंज में आपको अच्छी क्वालिटी का हर कुछ मिल रहा है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं स्टूडियो का नज़ारा, एक बार दिखा दीजिए सारा कीबोर्ड वगैरह का, वीडियो डेस्कटॉप वगैरह का, सीपीयू वगैरह का। वहाँ पे देख सकते हैं कितना महंगा महंगा साउंड है। सर किस कंपनी का साउंड है ये? काली का, जो कि बहुत अच्छे कंपनी का है। यहाँ पे देखिए ये जो आप सीपीयू देख रहे हैं बहुत ही लेटेस्ट मॉडल आया है, हम पटना में एक सप्ताह पहले देखे थे और ये सर लिए हैं जो कि बहुत अच्छे सीपीयू है। आप देख सकते हैं चारों साइड यहाँ पे ग्लास लगा हुआ है सीपीयू में और यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैम जाते जाते आप क्या बोलना चाहेंगे आप हमारे वीडियो को?
मैं जाते जाते यही बोलना चाहूँगी, AmiT A4U YouTube channel है, इसको ज़रूर सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करें।
मैम आपसे बात करके मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मैम फिर मौका कभी दीजिएगा।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करना चाहूँगा। दीजिए इजाज़त, कैमरामैन ऋत्विक राज जी के साथ। नमस्कार।